सब्सक्राइब कीजिए सेलफ अध्यन गुरुजी चैनल को और रिंग आइकन को दबाईए लेटरस्ट अपडेट के। पीडियेफ को डाउनलोड करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक पे किलिक करें। वल्कम फ्रेंट सेलफ अध्यन पर Economics Question No.10 जो BICOM में ज़्यादतर या BA में ज़्यादतर आता है यह question कि समगर मांग पर मौद्रिक एवम राजकोषियनिती के प्रभाव की व्यक्ष्य कीजिए या मौद्रिक एवम राजकोषियनिती के सामोहिक मांग पर क्या प्रभाव पढ़ता है यह ज़्यादतर question exam में पूछा गया है तो यहाँ पर इस PDF में आपको answer दिया गया है आप चाहें तो इसको description के link से download कर सकते हैं और इसको read out कर सकते हैं यह यह question इस तरीके से आ सकता है कि अर्थ विवस्ता में सुस्ति को समप्त करने में सरकार राजकोषियनिती के उपकरनों का प्रयोग में ले सकती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुल मांग पर मौद्रिक निती का क्या परभाव पड़ता है यहाँ पर mention है और नीचे की तरफ सकल मांग या कुल मांग आपका किस तरीके से आपको define करना है और मौद्रिक निती का किस तरीके से इस पर एफेक्ट पड़ता है यहाँ पर नीचे एक चार्ट के थ्रू भी बताया गया है कि एक शॉर्ट रन एग्रिगेट सप्लाई में किस तरीके से पोटेंशियल आउटपुट होता है प्राइज लेवल रियल आउटपुट उसके बाद यहाँ पर मौद्रिक निती भी दे रखिये तो इसको आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से डाउनलोड करके पड़ सकते हैं और पास्वर्ड रिलेटेड के लिए आप मुझे वाट्सअप या मेल कर सकते हैं बाकी जो भी कोश्चिन्स अभी अपलोड होंगे वो आप सारे की सारे पीडियेफ से डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन लिंक से और सभी का पास्वर्ड सेम है आप किसी का भी पास्वर्ड अलग-अलग नहीं दे रखा है जितने भी पीडियेफ टाली जा रहे हैं सबका पास्वर्ड सेम है तो बाकी की वीडियो के लिए जुड़े रहे हैं सेल्फ अब दिन के साथ ठैंक यू